मॉर्निंग। हम लोग अगस्त अब अगस्त महीने के सारे करंट अफेयर्स को देखेंगे। तो आपको प्लेलिस्ट में जो है ना, प्लेलिस्ट में आपको सारे करंट अफेयर्स दिख जाएंगे। अभी 20 से 23 अगस्त वाला पहले रिकॉर्ड कर लेते हैं, फिर इसके बाद जो है 10 से 20 और इसके बाद जो है 1 से लेकर 10 अगस्त तक का रिकॉर्ड कर लेंगे। यानी कि अगस्त में भी करंट तक पहुंचा देंगे चीज़ों को। और फिर इसके बाद जो है ना, जो जून भी है वो कंप्लीट कर देंगे। तो जून, जुलाई और अगस्त ये आपको 4 से 5 दिनों में कंप्लीट हो जाएगा 3 महीने का। फिर इसके पीछे वाला भी सारा करेंगे और करंट का जो है ना वो डेली का करते रहेंगे, भले वो 10 मिनट का ही डिस्कशन हो, लेकिन उतना ही डिस्कशन हम रोज़ करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। ये देखेंगे आपको, आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में मिलेगा, ठीक है ना। तो जब डिमांड होगी तो इंग्लिश वाला भी डिस्कस करेंगे, लेकिन फ़िलहाल ज़्यादा डिमांड हिंदी की है तो हम शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं, आंध्र प्रदेश राज्य सरकार ने कौन सी योजना शुरू की है? तो ये है जगनन्ना विद्या कनुका योजना, ठीक है ना। हाल फिलहाल ये शुरू की है। इस योजना के बारे में थोड़ी जानकारी भी देखेंगे, लेकिन जो बिहार से संबंधित जानकारी होगी उसको लेंगे। हर स्टेट के जानकारी को डिटेल से देखने से हमारा क्या समय ख़राब होगा, तो उसको हर स्टेट की जानकारी को हम लोग नहीं देखेंगे। जहाँ बिहार का इशू होगा वहाँ थोड़ा विस्तार से चर्चा करेंगे। चलिए आगे देखते हैं। उत्तर प्रदेश सरकार ने कहाँ पर आतंकवाद विरोधी दस्ते एटीएस कमांडो के लिए प्रशिक्षण केंद्र स्थापित करेगी? तो ये करेगी सहारनपुर में। किसने महिला, महिला रक्षा अकादमी, किसने महिला, महिलाओं को राष्ट्रीय रक्षा अकादमी एनडीए की परीक्षा में बैठने की अनुमति दे दी है? ये किया है सुप्रीम कोर्ट ने। ये काफ़ी चर्चा में रहा है कि पहले क्या था कि जो एनडीए की जो एग्ज़ाम्स होते थे, जो खास करके टेन प्लस टू के बाद होता है, उसमें सिर्फ और सिर्फ लड़कों को ही अनुमति थी, लेकिन अब लड़की भी एग्ज़ाम दे पाएगी। वैज्ञानिकों ने को किस देश में पृथ्वी से डायनासोर को ख़त्म करने वाले एस्टेरॉयड मिला है? तो ये मिला है मैक्सिको में। सुडोकू के गॉडफादर माकी काजी का कितने वर्ष की उम्र में निधन हो गया? 69 वर्ष की उम्र में। मात्र 69 वर्ष की एज में जो इनका निधन हुआ। तो निधन जानना ज़रूरी नहीं है, मेन है कि ये सुडोकू के गॉडफादर थे। इनका नाम था माकी काजी। सुडोकू जो है ना वो सबसे लोकप्रिय खेलों में से है और हम लोग जानते हैं कि नंबर को डाल डाल के सुडोकू बनाया जाता है। रोज़ हम लोग पेपर में देखते हैं सुडोकू को। तो बनाया था मौकू माकी काजी ने। तो ये खास क्वेश्चन बन जाता है। टीसीएस 13 लाख करोड़ रुपए के मार्केट कैप को पार करने वाली कौन सी भारतीय कंपनी बनी है? तो यह है दूसरी। फिर पहली भारतीय कंपनी कौन है? कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है ना। मैंने पीछे के वीडियोस में बताया हुआ है उसको।
किस राज्य सरकार ने राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन मजदूर न्याय योजना शुरू की है? तो ये शुरू की है छत्तीसगढ़ सरकार ने, ठीक है ना। राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन मजदूर न्याय योजना शुरू की है। किसने मेरिट नैस्कॉम स्टार्टअप महिला उद्यमी पुरस्कार 2020-21 की घोषणा की है? तो ये की है भारत सरकार ने। चलिए आगे देखते हैं, आगे के उत्तर प्रदेश में सरकार ने किस शहर का नाम बदलकर हरिगढ़ करने के लिए पंचायत बोर्ड की बैठक में प्रस्ताव रखा है? तो ये अलीगढ़, ठीक है ना। अलीगढ़ जो है ना उसका अब नाम बदला जाएगा। वैसे भी हम लोग जानते हैं कि इलाहाबाद का नाम जो है प्रयागराज कर दिया गया और एक स्टेशन का नाम भी बदला गया, जैसे दीनदयाल उपाध्याय स्टेशन कर दिया गया उसको मुगलसराय को। तो अलीगढ़ का भी अब नाम बदला जा रहा है, उसका नाम कर दिया जाएगा हरिगढ़। 19 अगस्त को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आलू दिवस, विश्व मानवतावादी दिवस और विश्व फोटोग्राफी दिवस। ये सब मनाया जाता है 19 अगस्त को। चलिए अभी 21 अगस्त के जो है सारे क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। तो इंग्लिश वालों को छोड़ देते हैं, अगर डिमांड आएगी तो मैं इंग्लिश में भी सारे क्वेश्चंस को डिस्कस करूंगा। टेलीग्राम ग्रुप में मैं डालूंगा ना तो हिंदी इंग्लिश दोनों में मैं डाल दूंगा ताकि सबको बेनिफिट हो। कई लोग बहुत लगातार ही बोल रहे थे कि उनको इंग्लिश में ही चाहिए। चलिए आगे देखते हैं। एमवे इंडियन ने किस ओलंपिक पदक विजेता खिलाड़ी को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? एमवे जो है ना, एमवे आप जा, जानते हैं कि किस तरह एमएलएम के जैसे वर्क करती है। तो ये मीराबाई चानू को इन्होंने जो है ना अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। उत्तर प्रदेश सरकार ने टोक्यो ओलंपिक के खिलाड़ियों को कितने करोड़ रुपए देने की घोषणा की है? तो वो बयालीस करोड़ देगी, ठीक है ना। टोक्यो ओलंपिक के खिलाड़ियों को कितने करोड़ देगी? तो वो देगी बयालीस करोड़। वैसे आपको बताना है कि सबसे ज़्यादा खिलाड़ी किस राज्य से ओलंपिक में सफल हुए हैं? हरियाणा से सफल हुए हैं, लेकिन और भी जो राज्य हैं उनकी भी डिटेल आपको बताना है नीचे में कमेंट बॉक्स में। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भूविज्ञान के क्षेत्र में सहयोग के लिए भारत और किस देश के बीच हुआ समझौता ज्ञापन को मंजूरी दी है? तो ये दी है संयुक्त राज्य अमेरिका को, ठीक है ना। भूविज्ञान के क्षेत्र में जो है सहयोग करेगा कौन? तो भारत और संयुक्त संयुक्त राज्य अमेरिका, यानी कि यूएसए, यानी कि सीधा जो अमेरिका जिसको हम लोग बोलते हैं। भारत और किस देश के बीच हुए आपदा प्रबंधन, सहनीयता और समन के क्षेत्र में सहयोग पर समझौता ज्ञापन को मंजूरी दी है? ये दी है बांग्लादेश को।
आगे देखते हैं, किसने भारत में नकली कोविशील्ड टीकों पर अलर्ट जारी किया है? तो ये क्या है, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने। किस देश ने इंटरनेट कंपनियों द्वारा प्रतिस्पर्धा विरोधी प्रथाओं पर नए ड्राफ्ट नियम जारी किए हैं? तो ये किया है चीन ने। आगे देखते हैं, 20 अगस्त को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया गया? तो ये मनाया गया विश्व मच्छर दिवस। ठीक है, विश्व मच्छर दिवस जो है विश्व भर में मनाया गया। कब मनाया गया? 20 अगस्त को। 20 अगस्त को पूरे भारत में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है अक्षय ऊर्जा दिवस। ठीक है ना। अब देखिए, विश्व भर में तो मनाया गया विश्व मच्छर दिवस और भारत में मनाया गया अक्षय ऊर्जा दिवस। किस रेटिंग कंपनी ने भारतीय उद्योग को क्रेडिट आउटलुक को सकारात्मक में अपग्रेड किया है? तो ये क्या है, क्रिसिल ने। ठीक है ना, यह बहुत बड़ी बात है कि अगर कोई भी रेटिंग एजेंसी अगर अच्छी रेटिंग देती है ना, तो उससे निवेशकों का भरोसा बढ़ता है और ज़्यादा से ज़्यादा निवेश आते हैं देश में। आयुष्मान भारत मिशन के तहत अब तक अस्पताल में भर्ती होने वालों की संख्या कितने करोड़ के पार पहुँच गई है? तो ये दो करोड़ के पार जो है ये पहुँच गई है, यानी कि जिनके पास आयुष्मान कार्ड है ना, वो दो करोड़ बार हॉस्पिटल में भर्ती हो चुके हैं। चलिए बाईस अगस्त वाला इंग्लिश में हम लोग छोड़ देते हैं, ठीक है, हिंदी वाला हम लोग देख लेते हैं। तो किसी बुक से पढ़िए, कहीं से भी पढ़िए, आपको सेम ही मिलेंगे करंट अफेयर्स, यहाँ से कुछ अलग नहीं मिलेगा। तो लगभग सब जगह जो है ना 99% करंट अफेयर्स एक ही होते हैं, अलग करंट अफेयर्स तो लाएंगे कहाँ से। मैं टेलीग्राम में ग्रुप में भी कोशिश करूँगा इन सब चीज़ों को दे देने की, तो कुछ छूटेगा नहीं, एकदम पीछे से दे दूँगा। 10 से 15 दिनों में सारा सिस्टम बैठ जाएगा। चलिए हम लोग क्वेश्चंस को देख लेते हैं। किसने संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों की सुरक्षा में मदद करने के लिए यूनाइट अवेयर तकनीक शुरू करने की घोषणा की है? तो ये की है एस जयशंकर ने। ठीक है ना, एस जयशंकर कौन है? भारत के विदेश मंत्री हैं। भारतीय नौसेना और वियतनाम पीपल्स नेवी के बीच किस समुद्र में समुद्री अभ्यास आयोजित किया गया? तो ये किया गया साउथ चाइना सी में, यानी दक्षिणी चीन सागर में। जरूरी भी है क्योंकि चाइना अपनी मसल पावर हमेशा दिखाता रहता है इस क्षेत्र में। चलिए आगे देखते हैं, किस देश ने तीन बच्चों की नीति को मंजूरी दे दी है? ये चीन ने दी दे दी है। ठीक है ना। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने डिफेंस इंडिया स्टार्टअप चैलेंज का कौन सा संस्करण लॉन्च किया है? तो वो पांचवा संस्करण है ये। आगे हम लोग देखते हैं, भारतीय वायुसेना के लड़ाकू जेट को मिसाइलों के हमले से बचाने के लिए किसने एक एडवांस चैफ टेक्नोलॉजी विकसित की है? तो ये विकसित की है डीआरडीओ ने। पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष का नाम बताइए जिन्हें इंस्टीट्यूट ऑफ इकोनॉमिक शोध सोसाइटी का नया अध्यक्ष चुना गया है। भाई ये तो एन के सिंह ही होंगे, है ना, ये देखिए, है ना, तो ये है एन के सिंह। एन के सिंह को है ना institute of economic growth society का नया अध्यक्ष चुना गया है। ये कौन है एन के सिंह? तो पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं। आगे देखते हैं हम लोग, एशियाई विकास बैंक और भारत ने बेंगलुरु मेट्रो के लिए कितने मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो ये किया है 500 मिलियन डॉलर के ऋण समझौतों पर हस्ताक्षर किया है। प्रधानमंत्री किस राज्य के ऐतिहासिक सोमनाथ मंदिर के लिए अलग अलग परियोजनाओं का उद्घाटन किया है? तो ये किया है गुजरात में। 23 अगस्त 2021 को देश के पहले स्मॉग टावर का उद्घाटन करेगा तो ये करेंगे अरविंद केजरीवाल, ठीक है ना, दिल्ली के मुख्यमंत्री है। 21 अगस्त को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय स्मरण दिवस, अंतर्राष्ट्रीय वरिष्ठ नागरिक दिवस, विश्व मधुमक्खी दिवस। सारे दिवस को एक बार देख लेना है, कई बार जो है ना ऑप्शन से ही आपको मालूम पड़ जाता है कि कौन सा दिवस होगा एग्जामिनेशन में। अब 23 अगस्त का हम लोग देख लेते हैं। किस देश में वर्तमान में उनचालीस मिलियन लोगों में से 14 मिलियन लोग गंभीर भुखमरी का सामना कर रहे हैं? तो ये कर रहे हैं अफगानिस्तान में। अफगानिस्तान संकट काफ़ी खराब स्थिति में है। किस देश ने नया ऑनलाइन गोपनीयता कानून पारित किया है? तो ये किया है चीन ने। किस देश ने मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के लिए किगाली समझौतों के अनुसमर्थन को मंजूरी दी है? तो ये दी है भारत ने। धर्म या विश्वास के आधार पर हिंसा के कृत्यों के पीड़ितों की स्मृति में अंतर्राष्ट्रीय दिवस पूरे विश्व में मनाया गया, ठीक है ना। अब देखिए, धर्म या विश्वास के आधार पर हिंसा के कृत्यों के पीड़ितों की स्मृति में अंतर्राष्ट्रीय दिवस पूरे विश्व में कब मनाया गया? ये मनाया गया 22 अगस्त को। किस देश के राजा अल सुल्तान अब्दुल्ला ने इस्माइल साबरी याकूब को देश का नया प्रधानमंत्री बनाया है? तो ऐसा हुआ है मलेशिया में। किस राज्य सरकार ने सहायकों, ड्राइवरों और पुजारियों के लिए कोविड राहत पैकेज की घोषणा की है? तो ये किया है असम सरकार ने।
इनडिफ इनडिफी कंपनी और किस सोशल मीडिया कंपनी ने साझेदारी में स्मॉल बिजनेस लोन्स इनिशिएटिव नई पहल शुरू की है? तो ये किया है फेसबुक इंडिया ने। भारत के औरंगाबाद की कितनी वर्षीय दीक्षा शिंदे को नासा की पैनलिस्ट चुना गया है? तो ये चौदह वर्ष की है। ये बच्ची है दीक्षा शिंदे, इसको जो है पैनलिस्ट चुना गया है नासा में। डीजीसीआई ने किस कंपनी को जाइकोव डी वैक्सीन को आपातकालीन उपयोग प्राधिकरण के लिए मंजूरी दी है? तो यह है जाइडस कैडिला की ये जो है वैक्सीन है जाइकोव डी, इसको जो है आपातकालीन इस्तेमाल के लिए मंजूरी दे दी है। सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के नए सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है अपूर्व चंद्रा को, ठीक है। तो हमने अभी देखा 20 से 23 अगस्त तक का जो है करंट अफेयर्स को देखा हमने। उसी तरह बाकी सारे करंट अफेयर्स जो है ना मैं यहीं करवा के फिर करंट अफेयर्स को एकदम करंट लेके चलूँगा, यानी डेली का जो है ना सेम डे डिस्कस करने की कोशिश करूँगा। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।